सीआईईटी NCERT द्वारा प्रस्तुत है कक्षा छह की भूगोल की पाठ्यपुस्तक Prithvi hamara awas. प्रस्तुत है इस पुस्तक का पाठ चार, manchitra, पृष्ठ 24 से पृष्ठ 30 तक। तो आइए अब सुनते हैं पाठ manchitra, पृष्ठ संख्या 24। आप पिछले अध्याय में ग्लोब के महत्व के बारे में पढ़ चुके हैं। ग्लोब में अध्ययन की कुछ सीमाएँ होती हैं। जब हम पूरी पृथ्वी का अध्ययन करना चाहते हैं, तब ग्लोब हमारे लिए काफी उपयोगी साबित होता है। लेकिन जब हम पृथ्वी के केवल एक भाग, जैसे अपने देश, राज्यों, जिलों, शहरों तथा गांवों के बारे में अध्ययन करना चाहते हैं, तो यह हमारे लिए उतना उपयोगी साबित नहीं होता है। ऐसी स्थिति में हम मानचित्रों का उपयोग करते हैं। manchitra पृथ्वी की सतह या इसके एक भाग का पैमाने के माध्यम से चपटी सतह पर खींचा गया चित्र है। लेकिन एक गोलाकार सतह को पूरी तरह से चपटा करना असंभव है। manchitra हमारी विभिन्न जरूरतों के लिए आवश्यक हैं। कुछ manchitra एक छोटे क्षेत्र को एवं कुछ तथ्यों को दर्शाता है। दूसरे manchitra में एक बड़ी किताब की तरह तथ्य हो सकते हैं। जब बहुत से मानचित्रों को एक साथ रख दिया जाता है, तब एक एटलस बन जाता है। एटलस विभिन्न प्रकारों तथा अलग-अलग पैमाने से खींची गई मापों पर आधारित होता है। मानचित्रों से एक ग्लोब की अपेक्षा हमें ज्यादा जानकारी प्राप्त होती है। manchitra विभिन्न प्रकार के होते हैं, जिनमें से कुछ को आगे वर्णित किया गया है। bhoutik manchitra पृथ्वी की प्राकृतिक आकृतियों जैसे पर्वतों, पठारों, मैदानों, नदियों, महासागरों इत्यादि को दर्शाने वाले मानचित्रों को भौतिक या उच्चावच manchitra कहा जाता है। rajnitik manchitra राज्यों, नगरों, शहरों तथा गांवों और विश्व के विभिन्न देशों व राज्यों तथा उनकी सीमाओं को दर्शाने वाले manchitra को rajnitik manchitra कहा जाता है। आओ कुछ करके सीखें। एक रबड़ की पुरानी गेंद लें एवं उस पर कोई rekhachitra बनाएँ। आप उस पर उत्तर एवं दक्षिण ध्रुव को भी चिन्हित कर सकते हैं। अब चाकू से इस गेंद को काटें तथा उसे चपटा करने की कोशिश करें। देखें कि किस प्रकार rekhachitra का रूप बिगड़ जाता है।
पृष्ठ संख्या 25 थीमेटिक manchitra। कुछ manchitra विशेष जानकारियाँ प्रदान करते हैं, जैसे सड़क manchitra, वर्षा manchitra, वन तथा उद्योगों आदि के वितरण दर्शाने वाले manchitra इत्यादि। इस प्रकार के manchitra को थीमेटिक manchitra कहा जाता है। इन मानचित्रों में दी गई सूचना के आधार पर उसका उचित नामकरण किया जाता है। manchitra के तीन घटक हैं, दूरी, disha और प्रतीक। दूरी। manchitra एक आरेखण होता है, जो कि पूरे विश्व या उसके एक भाग को छोटा कर कागज़ के एक पन्ने पर दर्शाता है। या यह कह सकते हैं कि manchitra छोटे पैमाने पर खींचे जाते हैं। लेकिन इसे इतनी सावधानी से छोटा किया जाता है ताकि स्थानों के बीच की दूरी वास्तविक रहे। यह तभी संभव हो सकता है जब कागज़ पर एक छोटी दूरी स्थल की बड़ी दूरी को व्यक्त करती हो। इसलिए इस उद्देश्य के लिए एक पैमाना चुना जाता है। पैमाना स्थल पर वास्तविक दूरी तथा manchitra पर दिखाई गई दूरी के बीच का अनुपात होता है। उदाहरण के लिए, आपके विद्यालय एवं आपके घर के बीच की दूरी 10 किलोमीटर है, जिसे manchitra पर 2 सेंटीमीटर की दूरी से व्यक्त किया गया है। इसका अभिप्राय है कि manchitra का एक सेंटीमीटर स्थल के 5 किलोमीटर को दर्शाएगा। आपके rekhachitra का पैमाना होगा एक सेंटीमीटर बराबर पाँच किलोमीटर। इस प्रकार पैमाना किसी भी manchitra के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। अगर आपको पैमाने की जानकारी है तो आप manchitra पर दिए गए किसी भी दो स्थानों के बीच की दूरी का पता लगा सकते हैं। जब बड़े क्षेत्रफल वाले भागों जैसे महाद्वीपों या देशों को कागज़ पर दिखाना होता है, तब हम लोग छोटे पैमाने का उपयोग करते हैं। उदाहरण के लिए manchitra पर 5 सेंटीमीटर स्थल के 500 किलोमीटर को दर्शाता है। इसको छोटे पैमाने वाला manchitra कहते हैं। जब एक छोटे क्षेत्रफल वाले भाग जैसे आपके गाँव या शहर को कागज़ पर दिखाना होता है, तब हम बड़े पैमाने का उपयोग करते हैं। जैसे स्थल पर 500 मीटर की दूरी को manchitra पर 5 सेंटीमीटर से दर्शाया जाता है।
इस प्रकार के manchitra को बड़े पैमाने वाला manchitra कहते हैं। बड़े पैमाने वाले manchitra छोटे पैमाने वाले manchitra की अपेक्षा अधिक जानकारी प्रदान करते हैं। आओ कुछ करके सीखें। चित्र चार दशमलव एक को देखिए। वहाँ एक पैमाना बना है। इसका उपयोग स्थानों के बीच की दूरी मापने में किया जा सकता है। उदाहरण के लिए, एक कुआँ एवं वृक्ष के बीच की दूरी पाँच सेंटीमीटर है। इसका मतलब होता है कि वास्तविक दूरी 50 मीटर है। अब एक पोस्ट ऑफ़िस ए एवं करीम के घर ई के बीच की दूरी 12 सेंटीमीटर है। इसका मतलब है कि स्थल पर यह दूरी 120 मीटर है। लेकिन आप एक पक्षी की तरह उड़कर सीधे ई से ए पर नहीं जा सकते। आपको सड़क पर चलना होगा। अब हम लोग पैदल तय की जाने वाली दूरी, उसके बाद सी से एम, एम से बी तथा बी से ए को मापते हैं। सभी दूरियों को जोड़ दें। यह करीम के घर से पोस्ट ऑफ़िस तक की कुल दूरी होगी। पृष्ठ 26 इस पृष्ठ पर चित्र चार दशमलव एक दिखाया गया है, जिसमें एक गाँव का manchitra है। इस चित्र में एक तरफ़ पोस्ट ऑफ़िस है, जिसको कि manchitra में एक विशेष रंग से दिखाया गया है। साथ ही उस पर सांकेतिक रूप से पीओ लिख दिया गया है। इसी प्रकार दुकानों वाले क्षेत्र को अलग रंग से दर्शाया गया है। इसी प्रकार manchitra में सामुदायिक केंद्र को पीले रंग से दर्शा दिया गया है तथा खेल के मैदान में हल्की घास दिखाकर दर्शा दिया गया है। चित्र में कुएँ को एक काले बिंदु से दर्शाया गया है। वहीं विद्यालय को एक अलग रंग से। इसी प्रकार विकास के घर को अलग रंग से, शीला के घर को अलग रंग से, करीम के घर को अलग रंग से दर्शाया गया है। साथ ही इन सब के बीच में जाने वाले रास्तों को भी दर्शाया गया है। manchitra में सबसे नीचे पैमाने को दर्शाया गया है। इस manchitra का पैमाना है एक सेंटीमीटर बराबर दस मीटर। disha. अधिकतर मानचित्रों में ऊपर दाहिनी तरफ़ तीर का निशान बना होता है, जिसके ऊपर अक्षर उ लिखा होता है। यह तीर का निशान उत्तर दिशा को दर्शाता है। इसे उत्तर रेखा कहा जाता है।
जब आप उत्तर के बारे में जानते हैं, तब आप दूसरी दिशाओं जैसे पूर्व, पश्चिम तथा दक्षिण के बारे में पता लगा सकते हैं। चित्र चार दशमलव दो में चार मुख्य दिशाओं उत्तर, दक्षिण, पूर्व एवं पश्चिम को दिखाया गया है। वे प्रधान digbindu कहे जाते हैं। बीच की चार दिशाएँ हैं उत्तर पूर्व, दक्षिण पूर्व, दक्षिण पश्चिम तथा उत्तर पश्चिम। इन बीच वाली दिशाओं की मदद से किसी भी स्थान की सही स्थिति का पता लगाया जा सकता है। चित्र चार दशमलव एक से आगे दी गई दिशाओं का पता लगाइए। पहला, विकास के घर से सामुदायिक केंद्र तथा खेल के मैदान की दिशा। दूसरा, दुकानों से विद्यालय की दिशा। इस पृष्ठ पर चित्र चार दशमलव दो ब भी दिखाया गया है, जिसमें दिक सूचक का चित्र दिखाया गया है। पृष्ठ संख्या 27। हम दिक सूचक की सहायता से किसी स्थान की दिशा का पता लगा सकते हैं। यह एक यंत्र है जिसकी सहायता से मुख्य दिशाओं का पता लगाया जाता है। इसकी चुंबकीय सुई की दिशा हमेशा उत्तर दक्षिण दिशा में होती है। प्रतीक। यह किसी भी manchitra का तीसरा प्रमुख घटक है। किसी भी manchitra पर वास्तविक आकार एवं प्रकार में विभिन्न आकृतियों जैसे भवनों, सड़कों, पुलों, वृक्षों, रेल की पटरियों या कुएँ को दिखाना संभव नहीं होता है। इसलिए वे निश्चित अक्षरों, छायाओं, रंगों, चित्रों तथा रेखाओं का उपयोग करके दर्शाए जाते हैं। ये प्रतीक कम स्थान में अधिक जानकारी प्रदान करते हैं। इन प्रतीकों के इस्तेमाल के द्वारा manchitra को आसानी से खींचा जा सकता है तथा इनका अध्ययन करना आसान होता है। अगर आप एक क्षेत्र की भाषा को नहीं जानते हैं तथा आप किसी से दिशाओं के बारे में नहीं पूछ सकते हैं, तब आप इन चिन्हों की सहायता के द्वारा manchitra से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मानचित्रों की एक विश्वव्यापी भाषा होती है जिसे सभी आसानी से समझ सकते हैं। इन प्रतीकों के उपयोग के संबंध में एक अंतर्राष्ट्रीय सहमति है। इस पृष्ठ पर चित्र चार दशमलव तीन दर्शाया गया है, जिसमें कुछ रूढ़ चिन्ह दर्शाए गए हैं। सबसे पहले चित्र में रेलवे लाइन के रूढ़ चिन्हों को दर्शाया गया है। जैसे बड़ी लाइन के लिए रूढ़ चिन्ह है, एक मोटी काली गाढ़ी रेखा और बीच में दो खाली स्थान।
इसी प्रकार मीटर लाइन के लिए रूढ़ चिन्ह है, एक गाढ़ी तिरछी लंबी रेखा और उस पर कई सारी पतली खड़ी रेखाएँ। इसी प्रकार रेलवे स्टेशन के लिए चिन्ह है, एक काली गाढ़ी रेखा और उस पर कई खाली स्थान। उस रेखा के बगल में लाल रंग का चिन्ह बनाया गया है और बगल में आरएस लिखा गया है। इसी प्रकार पक्की सड़क के लिए रूढ़ चिन्ह है, दो काली समानांतर रेखाएँ। कच्ची सड़क के लिए रूढ़ चिन्ह है स्थान स्थान पर टूटी हुई दो काली समानांतर रेखाएँ। अंतर्राष्ट्रीय सीमा दर्शाने के लिए चिन्ह है, मोटी काली रेखा, फिर बिंदु, फिर काली रेखा, फिर बिंदु। इसी प्रकार राज्य दर्शाने के लिए चिन्ह है, पतली काली रेखा, फिर बिंदु, फिर पतली काली रेखा, फिर बिंदु। इसी प्रकार ज़िले की सीमा दर्शाने के लिए कई छोटी छोटी एक के बाद एक रेखाएँ दर्शाई गई हैं। नदी के लिए दो रेखाओं के बीच में नीला रंग किया गया है। कुएँ के लिए एक बिंदु, तालाब के लिए एक वृत्तनुमा आकृति के अंदर नीला रंग, नहर के लिए दो समानांतर रेखाएँ और उनसे निकलती एक काली गाढ़ी रेखा, पुल के लिए दो समानांतर रेखाएँ और उनके छोरों पर बाहर को निकलती हुई छोटी छोटी रेखाएँ। इसी प्रकार मंदिर, गिरजाघर, मस्जिद, छतरी इत्यादि दर्शाने के लिए भी विशेष प्रकार के चिन्ह दर्शाए गए हैं। पोस्ट ऑफ़िस, पोस्ट एवं टेलीग्राफ ऑफ़िस, पुलिस स्टेशन आदि के लिए पीओ, पीटीओ, पीएस इत्यादि चिन्ह दर्शाए गए हैं। बस्ती या कब्रिस्तान इत्यादि दर्शाने के लिए भी विशेष प्रकार के चिन्ह अलग-अलग रंगों में दर्शाए गए हैं। इसी प्रकार पेड़ या घास दर्शाने के लिए भी पेड़ों या घासों की आकृति से मिलते जुलते चित्र दर्शाए गए हैं। पृष्ठ संख्या 28। ये रूढ़ प्रतीक कहे जाते हैं। कुछ रूढ़ प्रतीक चित्र 4.3 में दर्शाए गए हैं। विभिन्न रंगों का उपयोग भी इसी उद्देश्य से किया जाता है। उदाहरण के लिए सामान्यतः नीले रंग का इस्तेमाल जलाशयों, भूरा रंग पर्वतों, पीला रंग पठारों और हरा रंग मैदानों को दर्शाने के लिए किया जाता है। इस पृष्ठ पर चित्र 4.4 दर्शाया गया है, जिसमें सुंदरपुर नामक गाँव और इसके आसपास के क्षेत्र को दर्शाया गया है। manchitra में रूढ़ प्रतीकों के माध्यम से विभिन्न प्रकार की चीज़ें दर्शाई गई हैं। चित्र 4.4 से संबंधित कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। चित्र 4.4 को देखें एवं पता लगाएँ। पहला, नदी किस दिशा में बह रही है? दूसरा, डुमरी गाँव के पास से किस प्रकार की सड़क गुजरती है?
तीसरा, किस प्रकार की रेलवे लाइन के पास सुंदरपुर स्थित है? चौथा, रेलवे पुल के किस तरफ पुलिस स्टेशन स्थित है? पांचवा, आगे दिए गए स्थान रेलवे लाइन के किस तरफ स्थित हैं? क छतरी, ख गिरजाघर, ग तालाब, घ मस्जिद, च नदी, छ पोस्ट एवं टेलीग्राफ ऑफिस, ज कब्रिस्तान। rekhachitra. rekhachitra एक आरेखण है जो पैमाने पर आधारित न होकर याददाश्त और स्थानीय प्रेक्षण पर आधारित होता है। कभी-कभी किसी क्षेत्र के एक कच्चे आरेखण की आवश्यकता वहां के एक स्थान को दूसरे स्थान के सापेक्ष दिखाने के लिए होती है। मान लीजिए कि आप अपने मित्र के घर जाना चाहते हैं, लेकिन आपको रास्ते की जानकारी नहीं है। आपका मित्र अपने घर के रास्ते को बताने के लिए एक कच्चा आरेखण बना सकता है। इस प्रकार कच्चे आरेख को बिना पैमाने की सहायता से खींचा जाता है तथा इसे rekhachitra manchitra कहते हैं। पृष्ठ संख्या 29। खाका। एक छोटे क्षेत्र का बड़े पैमाने पर खींचा गया rekhachitra खाका कहा जाता है। एक बड़े पैमाने वाले मानचित्र से हमें बहुत सी जानकारियां प्राप्त होती हैं, लेकिन कुछ ऐसी चीजें होती हैं जिन्हें हम कभी-कभी जानना चाहते हैं, जैसे किसी कमरे की लंबाई एवं चौड़ाई, जिसे मानचित्र में नहीं दिखाया जा सकता है। उस समय हम लोग बड़े पैमाने वाला एक rekhachitra खींच सकते हैं, जिसे खाका कहा जाता है। आओ कुछ करके सीखें। School Bhuvan NCERT web portal देखें। इस पोर्टल पर उपलब्ध सैटेलाइट चित्रों पर अपने आस पड़ोस का मानचित्र ऑनलाइन बनाएं। अभ्यास। पहला प्रश्न। आगे दिए गए प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में दीजिए। पहला, मानचित्र के तीन घटक कौन-कौन से हैं? दूसरा, प्रधान digbindu कौन-कौन से हैं? तीसरा, मानचित्र के पैमाने से आप क्या समझते हैं? चौथा, ग्लोब की अपेक्षा मानचित्र अधिक सहायक होते हैं, क्यों? पांचवा, मानचित्र एवं खाका के बीच अंतर बताएं। छठा, कौन सा मानचित्र विस्तृत जानकारी प्रदान करता है? सातवां, प्रतीक किस प्रकार मानचित्रों के अध्ययन में सहायक होते हैं?
दूसरा प्रश्न, सही उत्तर चिन्हित कीजिए। पहला, वृक्षों के वितरण को दिखाने वाले मानचित्र हैं क bhoutik manchitra, ख थीमेटिक मानचित्र, ग rajnitik manchitra. दूसरा, नीले रंग का इस्तेमाल किसे दिखाने में किया जाता है? क जलाशयों, ख पर्वतों, ग मैदानों। तीसरा, दिक्सूचक का उपयोग किया जाता है क प्रतीकों को दिखाने के लिए, ख मुख्य disha का पता लगाने के लिए, ग दूरी मापने के लिए। चौथा, पैमाना आवश्यक है क मानचित्र के लिए, ख rekhachitra के लिए, ग प्रतीकों के लिए। पृष्ठ संख्या तीस। आओ कुछ करें। पहला, अपनी कक्षा के कमरे का rekhachitra खींचें तथा उस कमरे में रखे सामान जैसे शिक्षक की मेज, ब्लैक बोर्ड, डेस्क, दरवाजा तथा खिड़कियों को दिखाएं। दूसरा, अपने स्कूल का एक rekhachitra खींचें एवं निम्नलिखित को दर्शाएं। अ प्रधानाध्यापक का कमरा, ब अपने वर्ग का कमरा, स खेल का मैदान, द पुस्तकालय, य कुछ बड़े पेड़, र पीने के पानी का स्थल। आओ खेलें। पहला, एक मनोरंजन पार्क का rekhachitra खींचें जहां आप बहुत से मनोरंजक क्रियाकलापों को कर सकते हैं। उदाहरण के लिए झूला, स्लाइड, झूमा झूमी, चक्र, नौका विहार, तैरना, हास्यजनक दर्पण में देखना आदि, अथवा अपने मन के अनुसार दूसरी चीजें। इसी के साथ आठ पाठों की इस पुस्तक का चौथा पाठ यहाँ समाप्त हुआ। वाचन संदीप भट्ट, निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.